अशन्शयम महाबाहो मनो दुर निग्रहम चलम ये निश्शित रूप से सत्य है के मन चंचल भी है और बहुत ही कठनाई से नियंत्रित होता है लेकिन भगवानशी कृष्ट ने ये कहा था अभ्यासेन तो कौनते ये वेरागेन चग्रिहियते के अभ्यास और वेरागे के माध्यम से ही मन को नियंत्रित किया जा सकता है तो हम इस बिंदू तक पहुँचे थे कि किसी भी अभ्यास के माध्यम से हम अपना जीवन नवेनी करण कर सकते हैं जीवन का नया रूप ला सकते हैं क्योंके अभ्यास और वेरागे ये दो इस्थतियां हैं जीवन की जो बड़ी मेहत्वोन है और इसमें द्यान रखने वाली बात ये है कि जहां से हमने अपने मन को हटाना है जहां से अपने आपको बदलना है उसके प्रती हमारे मन में वेरागे भावाए और जिधर हमें ले जाना है उसके प्रती प्रेम भी और अभ्यास भी किया जाए लेकिन यह है कि पुरातन अभ्यासों को चेंज किया जाए पुराने अभ्यास हमारे अवचेतन मन में आदतें बन चुकी हैं और उनके पैटर्न, उनके खाँचे मस्तिक्स में अपनी जगे बना चुके हैं और जीवन की धारा और अमारे जीवन की उर्जा उधर की तरफ बैने लग जाते हैं चाह कर भी हम अपने आदतों से इधर उधर नहीं जा पाते हैं लेकिन जीवन को उतकृष्ट बनाने का नियम यही है कि अभ्यास किया जाए और आप से जब मैंने कल कहा था कि अभ्यास परफेक्शन लाता है लेकिन उसी चीज में परफेक्शन लाएगा जिस चीज का अभ्यास आप कर रहे है अभ्यास यदि आप किसी गलत चीज का बुराई का करने लगे तो ये बात ध्यान रख लेना कि फिर बुराई में आप परफेक्ट हो जाओगे लेकिन अगर आप किसी अच्छी चीज का अभ्यास करते हैं तो पर्फेक्शन आपको अच्छा ही किया आएगे। आपसे ये भी कहा गया था, कि इस यात्रा में आगे बढ़ने के लिए हमें सबसे पहली जो महत्वपून चीज करनी पड़ेगी वो कि आप लंबे समय तक धिरज रखकर अब्यास जारी रखें। तो आप सफल होंगे। इस बात को इस तरह से भी समझीए। किसी भी फील्ड में, किसी भी क्षेत्र में जब आप सफल होना चाहते हैं तो एक तो आपको धैरिये चाहिए। आपको बंदर वाला मन नहीं चाहिए। आप जल्दी घबरा जाएं, जल्दी छोड़ बैठें, कुछ हो तो रह नहीं है, तो हम क्यों बैठें, हम क्यों करें। तो जो लोग बहुत जल्दी घबरा जाते हैं, और जल्दी जिनका मन उचट जाता है, जिनका धिरज तूट जाता है, और जो लंबे समय तक अपने कार्य को नहीं कर पाते, तो वो सफल नहीं हो पाते। अफ्रीका में जहां गोल्ड माइन बहुत जादे हैं, तो वहां की एक सत्य घटना मैंने बहुत पहले एक प्रवचन में बताई थी, जिसका सार ये था, कि एक व्यक्ती ने अपने सारी चीजें बेच करके और गोल्ड माइन वाली जगहे खरीदी और वहां से बहुत लोगों ने उसके आसपास के क्षेत्र में सोना निकाला। लेकिन वह विचारा बहुत कोशिश करता रहा पर उसको सफलता नहीं मिली और एक दिन ये हुआ कि उसने जितनी मशीनरी लगाई थी और जितना पैसा लगाया था सब को छोड़ करके उसे निराश हो करके और वह अख़बारों में विज्यापन देना पड़ा। विज्यापन दिया कि मैं इस जगह को जैसी स्थती में हैं जो भी मेरी मशीनरी हैं उन सब को इतने रुपए में बेचना चाहता हूँ जो खरीदार हैं वो आये हैं। और एक व्यक्ति ने उसको खरीदार वो भी इसी तरह का व्यक्ति था कि उसने भी अपनी सारी चीजें बेची और बेच करके वो आ करके सब कुछ लेकर उसने शुरुवात की और कमाल की बात ये है कि जब उसने शुरुवात की तो केवल डेड़ सो फुट नीचे ही वो व्यक्ति गया और उसको वो गोल्ड माइन मिल गई और वो अफरीका का एक बहुत वड़ा अमीर व्यक्ति बना तो बाद में ये सवाल उठा कि साब उसकी किसमत में था तो इसलिए मिल गया और हमारी किसमत में नहीं था तो इसलिए नहीं मिला लेकिन इस वर बहुत बड़ी चर्चा चली कि एक व्यक्ति का धैरिय तूट गया वो जोखिम लेकर आगे और अभ्यास करने के लिए तत पर नहीं हुआ इतना कुछ दाओं पर लगा दिया था तो और सही वो और सही करने के लिए तैयार नहीं हुआ परिणाम ये हुआ कि कुछ दूरी पर ही उसका खजाना था और उर रुग गया तो उसके बाद चिंतकों ने ये लिखा कि बहुत लोगों की जिंदगी में उनकी कल्पना का खजाना नजदी की ही होता है वो किनारे तक पहुँच करके ही वहीं हिम्मत हार जाते हैं और कोशिश करते जाएं और किसी भी तरह से परिस्ततियां आपको तोड़ने को तैयार हो जाएं तो भी आप तूटे नहीं इसलिए जितने भी दुनिया में बड़े बड़े कारिये जिन लोगों ने किये हैं वे लोग आश्रे चकित करने वाले मेहनत करते रहें कितनी बार फेल हुए, चाहे वो एडिसन का उधारन आप लें, जिस व्यक्ति के कितने सारे प्रियोग असफल हुए, हम अगर एड्मिंड हिलेरी का उधारन लें, जिसने एवरेश्ट विजय की, तो शुरुवात में तो पंद्रा बार फेल हुआ व्यक्ति, पंद्रा बार फेल हुआ क्योंकि नियम था कि बेस कैम्प तक, सैकिंड बेस कैम्प तक आपको बिन ऑक्सिजन की सायता लिए, इतनी उचाई तक छड़के जाना है, तो व्यक्ति पंद्रा बार फेल हुआ, और उसके बाद पंद्रवी बार में जब उसको ये कहा गया, कि इस बार अगर आप कामियाब नहीं होते, तो तीन साल तक आपको फिर इस में भाग लेने से दूर कर दिया जाएगा, अब यहाँ आकर के एक बात सोचने वाली थी, कि एड्मिंड हिलेरी, एवरेश्ट का नक्षा सामने लगा करके अपने मित्रों के बीच में, क्योंकि अकेले कुछ हम बोल दें, वो बात अलग होती है, संकल्प के बारे में कहा जाता, सब के सामने खड़े होकर के बोलो, कि मैं यह करूँगा, और करके ही छोड़ूँगा, तो अपने मित्रों के सामने उसने हिमाले का, एवरेश्ट का नक्षा ही नहीं, उसका चित्र लगा रखा था, और उसके तरब इशारा करके कहा, कि ए हिमाले, तू एक पत्थर है, एक रॉक है, और मैं जानता हूँ तेरी उचाई को, पर तेरी समस्चा ये है, कि तू जितनी उचाई तक बना हुआ है, उससे उचाई नहीं हो सकता, पर तू मनुष्य की उचाई को नहीं जानता, मनुष्य आस्मान की उचाई तक जा सकता है, और उसका वाइदा करता हूँ, कि एक दिन मेरे पाउं तेरे शिकर पर होंगे, और मैं शुरू कर रहा हूँ, अब आप ज़रा सोचिए, कि इतनी बड़ी हिम्मत करने का परिणाम ये हुआ, कि वो एवरेश्ट विजेता बना, दुनिया में उस व्यक्ति का नाम इसी रूम में लिया जाता है, अब लोग कहते हैं, कि एक पाड़ पर चड़ करके तुमने क्या कर लिया, जीवन की किसी भी हुचाई पर और किसी भी शिकर पर पहुँचकर आप ये दिखाते हैं, कि एक व्यक्ति क्या कर सकता है, बहुत सारे लोग तो अपने जिन्दगी की समस्याओं से गबरा करके, नशा करके और अपने गड़े में और अपने गर्त में गिरते रहते हैं, मैं एक व्यक्ति को पढ़ रहा था, मुझे इस समय नाम ध्यान नहीं आ रहा, शायद नैपॉलीन हिल ही रहा वो, तो उसने एक वाक्य लिखा, कि अगर तुम अपने जिन्दगी में, किसी बहुत बड़ी उचाई पर जाना चाहते हो, तो तुमें एक काम करना होगा, हर दिन अपने आप को मजबूत बनाने के लिए, कटनाईयों का सामना करना होगा, और अपने होसले को तूटने मत देना, पर इसमें एक बात याद रखना, ये करने के लिए, तुमें सबसे पहले ये ध्यान रखना होगा, कि तुम्हारे गर में तुम्हारे माता पिता भी है और तुम्हें आस्मानों तक ले जाने के लिए तुम्हारे पिता सामने खड़े हो मन में फिर भी यही सोचना कि जैसे पिता नहीं है सारा देने वाला सुख देने वाला रास्ता बनाने वाला नहीं है और मुझे अकेले अपनी यात्रहोंची आस्मानों तक पहुँचाने है कि जिस दिन तुमारे मन में ये बात आएगे कि वो जो हर समय तुम्हे अपनी छत्रचाया में सुक पहुँचाने के लिए सपने देखता है वो नहीं है वो रक्षा बरे हाथ नहीं है वो जब तुम गिर जाओगे तो तुम्हें संभालने के लिए तुम्हारे दुख में तुम्हारे आँसु पहुचने के लिए जो खड़ा होता वो नहीं है तुम्हें खुद ही यात्रह पूरी करनी तुम्हें खुद को खुद ही मजबूत करना है कि जिस दिन तुम्हारे मन में ये बात रहेगी और तुम हर दिन कठनाईयों का सामना करते करते जिंदगी को मजबूत बनाओगे तब कठनाईयां आसान करने का गुण तुम्हारे अंदर आ जाएगा और ये अब्यास जिसके अंदर आ गया उसे दुनिया में कोई नहीं यादा सकता है इसलिए मैं निविदन करना चाहता हूँ आप सबी को कि कृष्ण इस बात पर बल देते हैं कि आप अपने मन को साधान मत समझें इसे अभ्यास से उसोचाई तक ले जाया जा सकता है कि ये भगवान से भी जुड़ सकता है और सांसारी सफलताओं को भी प्राप्त कर सकता है तो पहला नियम यही है कि दिर्ग काल तक धैरिये रखकर के यदि आप अभ्यास कर सकते हैं तो अभ्यास चमतकार करेगा और साधान समय के लिए और साधान मन बना कर तूटावा मन रखकर के आप थोड़े दिन कोई अभ्यास करें तो उससे कुछ नहीं होने वारा तो अभ्यास मेत तुपून है पतंजली इसलिए कहते हैं अभ्यास वैराग्या अभ्याम तन निरोधा अभ्यास और वैराग्य के द्वारा ही तुम इसको नियंतृत कर सकते हो अगे भी लिखा है तत्र इस्थितो यत्नो ब्यास चित इस्थिर करने के लिए बार बार यत्न करना चाहिए इसी का नाम अभ्यास है कि आपका चित आपका मन इस्थिर हो सके इसी के लिए लगातार यत्न करते रहना यही तो अभ्यास है और जब यह अभ्यास आपके जीवन में आगे चलता जाता है तो फिर यह वो पैटर्न बनाता है आपके मन मस्टिक्स में अव शेतन में कि ये एक आदत बना लेता और जैसे हमने कल आप से ये कहा था कि इस बात को जरूर ध्यान लख लेजिए कि आदतें तो बन जाएंगे लेकिन आदतों को परिमारजित करना होता हर दिन उन्हें निखारना होता और उन्हें और आछ़ा बेहतर बनाना होता आदत तो बना लिए आपने कि एक रस्सी पर एक नट चल सकता है एक सरकस में एक तार के उपर चल करके दिखाए जा सकता है लेकिन हर दिन उस आदत में निखार लाना पड़ेगा उस निखार को लाते लाते आप उसको और विशिस बनाते बनाते आप वो चीज़ कर सकते हैं कि और सब से आप उत्कृष्ट हो सकते हैं और यदि आप ऐसा नहीं करते तो जो आपकी वो पहली आदत बने भी है वो कमजोर पढ़ने लग जाएगी तो आदतों को निखार ना भी होता है इसलिए अभ्यास तो जारी रखना पड़ेगा और उत्कृष्ट बनाना पड़ेगा इसलिए कोई व्यक्ति अगर किसी बड़ी उचाई तक पहुँचा है पिकासो अपने चित्र कारिता में बहुत उचाई तक पहुँचा तो सिर्फ तीन मिनट में उसने कोई एक चित्र बनाकर एक महिला को दिया जिसने का मुझे आटोग्राफ दीजिए बनाकर के दिया तो उस महिला ने कहा कि आपको पता है ये मैं चार अजार रुपए में बेश सकती हूँ और आपके तो चार ही मिनट लगे तो उसने कहा कि तुम्हें लगता है कि चार मिनट लगे लेकिन ये जो चार मिनट की कलाकारी तक आज पहुंचा हूँ इसके लिए जिन्दगी के चालिस साल लगे वो जो चालिस साल का ब्यास है उसने मुझे कीमती बनाया है कि जिससे आज अगर कागज पर कुछ कर देता हूँ तो उसके तुम चार जार रुपे मैं उसे बेचने के लिए तयार हो क्योंकि वो कागज पर लिखा होना कीमती इसलिए बना क्योंकि चालिस साल मैंने अब्यास किया है आपका चालिस साल का भ्यास आपकी जिंदगी में कितना उंचाई तक लेकर जाता है कोई भी आदमी ऐसे नहीं बनता अगर आप लोग देखते हैं ये जो धर्ती के अंदर कोईला तयार होता है और कोईले की खदानों के साथ ही हीरे के पत्थर भी मिलते है तो वो समझ लीजिए के लाखों सालों का ताप और दबाव सैने के बाद में वो पत्थर तयार होता है उस कोईला बनता है और अब तो ये कहा जा रहा है कि जो जन संख्या बढ़ रही है पूरी दुनिया के अंदर तो संसादन तो उतनी है और ये समस्या सबसे ज़्यादा भारत वर्ष की है और यहां एक वर्ग तो हमारे देश में ऐसा है जो बार-बार यही कहता है कि जन संख्या बढ़ है तो वो तो उपर वाले की मर्जी है हम क्यों नहीं अंत्रित करें क्योंकि एक सोची समझी अंतराष्टिय स्तर की शडियंत्रकारी योजना है जिसके तहत एक वर्ग इसी तरह की योजना में लगा हुआ और दूसरा वर्ग वो है जो बुद्धी मत्ता से यह कहता है कि संसादनी बचेंगे दुनिया में कैसे गुजारा करोगे आपके पास में शुद्ध पानी का स्रोत ही बारा परसेंट रह गया आपके जंगल कट गये है थर्टी परसेंट होने चाहिए लेकन थर्टीन परसेंट है तेरा प्रतिशक आपकी वायू अशुद हो रही है आपकी डिमांड बढ़ रही है सबजियों की फौलों की तो किसान अब एक बिगा में जितना कुछ उगा देना चाहता है तो आखिर में वो कैमिकल वगरा के प्रियोग होने लग गए है इंजेक्शन लगाकर के लोकी को बढ़ाय जा रहा है इंजेक्शन लगाकर के रातो रात आपका पेठ़ तयार किया जा रहा है बहुत बढ़ा तो आप जो खा रहे हैं वो कैमिकल खा रहे है आपके जो चावल आ रहे हैं वो पॉलिस किये वे है तो इसलिए वो पॉलिस वाला जो केमिकल है वो आपके शरीर में जा रहा है इसलिए एलेर्जी बढ़ रही है इसलिए कैंसर बढ़ रहा है इसलिए बिमारियां बढ़ रही है इसलिए अस्थमा बढ़ रहा है इसलिए जीवनी शक्ती गट रही है छोटा सा एक देश में नाम नहीं लेना चाहता है इस समय जहां कि आउस्तन आयू सोलह साल है और बहुत आलसी लोग हैं आपस में लड़ते रहते हैं एक तो गरीबी बदनसीबी उपर से आपस में लड़ लड़ करके अपने आपको जोर पीछे कर रहे हैं इसलिए मैं फिर आपसे कहना चाहता हूँ कि हम अपने संसादनों का ठीक उपयोग कर सकें और सही दिशा में अभ्यास कर सकें इसकी बुद्धी मत्ता हमारे जिवन में होनी चाहिए सही दिशा में किया गया अभ्यास आपको आगे लेकर जाता है चालिस साल तक अभ्यास करने के बाद में एक व्यक्ति इतना कीमती हो गया कि वो कुछ लिखता है तो उसका लिखावा भी जो है वो इतना लाखों का कीमती हो जाता और अब तो आप सोच लीजिए वान गौग से लेकर के पिकासो तक की जो पेंटिंग है पीछे च्छे करोड की बिखी ये की कोई व्यक्ति की पेंटिंग इतनी कीमती हो जाए वो च्छे करोड की बिख जाए आप समझ सकते हैं कि उस व्यक्ति का अभ्यास उसे कहां तक लेकर के चला गया ये बात ध्यान लख लेजे आपकी जिन्दगी को कीमती बनाता है अभ्यास और कृष्णी ये कहते हैं तुम्हारे मन का अभ्यास अगर परमात्मा के लिए हो जाए तो फिर तुम छोटी मोटी चीजें पराप्त करने के लिए तैयारी नहीं करोगे फिर परमात्मा से कम तो तुम्हे कुछ चाहिए नहीं और जिसके पास परमात्मा है तो उसके पास परमात्मा का खजाना और क्या चाहिए तुम से तुम ही को मांगने की इच्छा है बगवान और दुनिया की चीज नहीं चाहिए इसलिए कहते हैं एक जगे से हटाना सीख जाईए और एक जगे मन को लगाना सीख जाईए लेकिन इसमें एक बड़ी मेत्वपून बात और भी है ओम स्री परमात्मने नमाह आप सबी भक्तों को बहुत बहुत शब कामने और आशिरवाद और आप सब के लिए प्रतेक वर्ष के तरह 108 कुंडिये शिगनेश लक्ष्मी महायग्य का आईज़न इस बार फिर से आनंदा माश्रम में आईज़त किया जा रहा है वर्षों से यहां साधने जप तप मंत्रपाट यग्य आउती अर्चन वंदन का कारिक्रम चलता ही रहता है इस बार विशेस रूप से यग्य का कारिक्रम तो रखा ही है साथ साथ में सभी भक्तों को हम जो भी आएंगे उन सब को यह चाहेंगे के यग्य कुंड के पास या फिर बाहर परिदी में बैठ करके आप सब लोग मंत्र पाट करें जो आपको सिखाया जाएगा कि सभी लोग जाए गणिश तरोशीर्ष का और स्री सुक्त का साथ साथ पाट करेंगे हजारों कंटों से एक साथ इतनी दोनिया निकलें तो कैसा भी दुरभाग्य व्यक्ति का हो तूटेगा जरूर और सोभाग्य जागरित होगा रक्षक वचाप का काम करेंगा साथ साथ में आप सब को हम ये चाहेंगे कि अपना अपना स्री यंत्र भी साथ में लेकर आएं क्योंकि उसकी प्राण प्रतिष्ठा भी साथ में की जाएगी और एक विशेस चीज इस बाहर वैभाव साथना अनुष्ठान साथ-साथ में कराएंगे और वरदान सिद्वी साथना तो इसकी बुकिंग अलग होगी तो ये दोनों चीजें आप यग्य में भाग लें और साथना में भाग लें साथ साथ में एक मज़े की बात ये रहेगी कि सुबह जैसे यग चल ला है तो शाम को अनुष्टान वाले कारिकरम और कुछ अलग तरह की चीजें भी इस बार होंगी जो बहुत आकरशक होंगी और आपको जो है बहुत आनंद उसका आएगा तो मैं चाहूंगा कि इस कारिकरम में आप बढ़ चड़ कर भाग लें और यदि कोई नहीं आ पा रहा है तो संकल्पित यजमान बन करके अपने गर में बैटे बैटे ही आप सामने उसमें शामिल हो करके और उसी तरह की मनुभावना बनाए आपकी भाव तरंगें भी आपका कल्यान करेगी आप सब के लिए में बहुत मंगल कामने 6 अक्तूबर से 9 अक्तूबर का दिन आप भूप कर लेजे और आनन्द आम आश्रम में पदारिये मैं आपकी परदिक्षा कर दाना कर दो कर दो कर दो आपकी परदिक्षा